और अप सब यहां पे हैं और आप सब यह साक्षी हैं कि पूरी औयोतिय दूलन की तरह सच रही है, हर जगा फूलों की जो है वो मालाएं लग रही है, फूलों से डेकॉरेशन हो रहा है, हर जगा यग्य हो हम भी अभी राम भदरचारे जी के वहाँ पर जो हनुमान यग्य सा इसका नालाज को अगर उन लोगों के बसकी नहीं है, तो राम अब आ रहे है तो उसका भी कोई रीजन है और हमारे लिए तो ये राम महीं होने का वक्त है जिन को नहीं आना है, वो कहते है ना डू bir शादियों में कई जो फूफ और चाचा होते आप जो नाराज रहते हैं तो वैसे फूफ और चाचा बनके रहें वो नाराज रहें जी आप लाज अके बहुत ही जादा मेरे दिल को बहुत जादा एक मैं कहूंगी के इतना जादा अच्छा अनुभव रहा है और बहुत ही सुकून है आयोध्या में और एक तीरत है जन्मों के पुन्य कर्म होते हैं जो यहां पे हमें इस तरह का सभागय प्राप्त होता है आप लोगों के भी पुन्य कर्म है तो इस टाइम पे मुझे लगता है हमें सबको सिर्फ राम मही होना चाहिए और सिर्फ उसी पे फोकस करना चाहिए मैं कुछ महीने पहले भी आई थी अपनी फिल्म की एक इवेंट के लिए और वहां पे अचानक से एर्पोर्ट आ गए हैं अचानक से इतना सब कुछ हो गया है तो हमारे जो भी और गिनाइस जिन लोगों ने किया है उन लोगों के भी बहुत एक महनत कहें गया एक उन लोगो काम नहीं है उनको भी बहुत शूर काम ना है